Hello friends, welcome to study for India. Friends, आज का ये वीडियो जो हम आपके लिए लाए हैं ये भारत के प्रमुख पदाधिकारियों से संबंधित है। जितने भी भारत के संवैधानिक, गैर संवैधानिक और सचिव हैं, सलाहकार हैं, आयोग हैं और इसके अलावा बोर्ड और समितियों के अध्यक्ष हो, अध्यक्ष जो हैं या जिनके उनके जो प्रमुख अधिकारी हैं उनके नाम हैं। ये CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड वीडियो है जिसमें कि आपको हम पूरे डिटेल में बताएंगे कि किस संस्था के कौन से अध्यक्ष हैं और ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप इसको बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें तथा शेयर करें और अगर आप, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। फ्रेंड्स, ये CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड वीडियो है जो कि प्रमुख पदाधिकारियों से संबंधित है। इसका पहला पॉइंट है प्रमुख संवैधानिक तथा गैर संवैधानिक पदाधिकारी। तो जैसा कि आपको पता होगा कि हमारे भारत का जो संविधान है इसका प्रमुख संवैधानिक जो प्रमुख होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं और इसके लिए अनुच्छेद बावन से बासठ, फिफ्टी टू टू सिक्सटी थ्री तक राष्ट्रपति के बारे में पूरा तरह से इसमें वर्णन किया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। और इस टाइम जो भारत के राष्ट्रपति हैं वो हैं श्री रामनाथ कोविंद जी। तो राष्ट्रपति ये तो आपको पता भी होगा। उपराष्ट्रपति हैं एम एम वेंकैया नायडू, इनका पूरा नाम है मुप्पावारापु वेंकैया नायडू। उसके बाद उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति रंजन गोगोई हैं। दीपक मिश्र के बाद इन्होंने दो अक्टूबर को शपथ लिया था, न्यायमूर्ति रंजन गोगोई, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद अटॉर्नी जनरल ऑफ INDIA जो है महान्यायवादी के के वेणुगोपाल हैं इस टाइम। और इसके अलावा इनका जो इनका जो वर्णन किया गया है आर्टिकल 76 में संवैधानिक पद है ये। आर्टिकल 76 में इन, इनको इनको वर्णित किया गया है कि भारत का एक अटॉर्नी जनरल होगा। आगे बढ़ते हैं, सॉलिसिटर जनरल ऑफ INDIA जो है तुषार मेहता है, ये एक गैर संवैधानिक पद है। इसके अलावा राज्यसभा के राष्ट्र सभापति जो हैं एम वेंकैया नायडू, इसके लिए अनुच्छेद चौंसठ आर्टिकल 64 में कहा गया है कि भारत का उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा का सभापति होगा। तो आर्टिकल 64 में कहा गया है, इस इसी के तहत जो हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू हैं वो भारत राज्यसभा के उपसभापति भी हैं। राज्यसभा के उपसभा राज्यसभा के सभापति हैं एम वेंकैया नायडू और राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह हैं। लोकसभा अध्यक्ष जो हैं इस टाइम सुमित्रा महाजन हैं। लोकसभा उपाध्यक्ष एम थम्बी दुरई, एम थम्बी दुरई जो लोकसभा के उपाध्यक्ष होते हैं वो विपक्ष के होते हैं, सत्ता पक्ष के नहीं होते हैं। आगे बढ़ते हैं, राज्यसभा के विपक्ष के जो नेता हैं वो गुलाम नबी आज़ाद हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा हैं, अन्य चुनाव आयुक्त जो अशोक लवासा हैं। इसके अलावा कैग जो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राजीव महर्षि हैं इस टाइम, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आगे बढ़ते हैं, तीनों सेनाओं के प्रमुख को देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप हमें कमेंट करके बताइए ताकि आगे भी हम आपको इससे भी अच्छे वीडियोस प्रोवाइड करा सकें। और अगर आपको ये आ, हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। चलिए हम तीनों सेनाओं के प्रमुख को देख लेते हैं। वायुसेना अध्यक्ष जो हैं इस time air marshal B S Dhanoa ji हैं, एयर मार्शल वी एस धनोवा। और नौसेना अध्यक्ष जो हैं एडमिरल सुनील लांबा हैं और थल सेना अध्यक्ष हैं जनरल बिपिन रावत। तो ये तीनों सेनाओं के प्रमुख हो गए। आगे हम सचिव और सलाहकार की बात करें, कैबिनेट सचिव इस टाइम प्रदीप कुमार सिन्हा जी हैं और विदेश सचिव विजय गो केशव गोखले, गृह सचिव जो है राजीव गैबा गौबा और राजस्व सचिव डॉक्टर अजय भूषण पांडे। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल हैं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी हैं। और भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक जो हैं इस टाइम वैज्ञानिक सलाहकार जो हैं डॉक्टर के विजयन राघवन हैं। इसके अलावा रक्षा मंत्री के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार हैं doctor G Satish Reddy. It's very important facts. आगे बढ़ते हैं, आ, कुछ आयोग के अध्यक्ष को देख लेते हैं हम। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हैं नंद कुमार साई। इसके अलावा अल्प राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं सईद गयूर हसन रिजवी। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं और इसके पहले जो चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष जो थे हैं इस टाइम भी हैं why we Reddy हैं। इक्कीसवें विधि आयोग न्यायमूर्ति वी एस चौहान जी हैं। उसके बाद राष्ट्रीय महिला आयोग रेखा शर्मा रेखा शर्मा है, इसकी अध्यक्षा हैं राष्ट्रीय महिला आयोग की। इसके अलावा राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग प्रियंक कानूनगो हैं। इसके बाद संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की बात करें तो अरविंद सक्सेना है। यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन इसके जो अध्यक्ष हैं प्रोफेसर धीरेन्द्र पाल सिंह हैं। उसके बाद केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जो है के वी चौधरी जी हैं और सतर्कता आयुक्त डॉक्टर टी एम भसीन एवं शरद कुमार, ये सतर्कता आयोग के अध्यक्ष हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रमुख आयोग आयोगों के अध्यक्ष इसमें कुछ और भी है। नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, तो इस तरह इसके अध्यक्ष हो गए नरेंद्र मोदी और उपाध्यक्ष जो हैं डॉक्टर राजीव कुमार हैं। इसके सीईओ हैं अमिताभ कांत। इस टाइम इसके सीईओ, नीति आयोग के सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो हैं अमिताभ कांत हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं न्यायमूर्ति एच एल दत्तू और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं Ram Shankar Katheria. It's very important, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें तथा शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं ताकि हम इससे भी बेहतर वीडियोज़ आपके लिए आगे भी लेकर के आएँ। चलिए आगे हम बोर्ड और समितियों को देख लेते हैं। केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड जो है सी B F C, इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं प्रसून जोशी। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड C B D T, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष हैं सुनील चंद्रा। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं अश्विनी लोहानी। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। केंद्रीय अप्रत्यक्ष एवं कर एवं कर केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष हैं एस रमेश। लोक लेखा समिति जो है इसके अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। प्राकलन समिति के अध्यक्ष मुरली मनोहर जोशी। भारत के महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त हैं शैलेश। तो ये था हमारा आज का वीडियो जो कि भारत के प्रमुख पदाधिकारियों से संबंधित था। आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें से दो या तीन क्वेश्चन तो एकदम कंफर्म है। अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो एक हंड्रेड परसेंट श्योर है कि दो या तीन क्वेश्चन तो इसमें से आपको पक्का फंसना ही है। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगे आप हमें कमेंट करके बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके। THANKS FOR WATCHING this video. मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।